तो कर्नाटक चुनाव में BJP उम्मीदवारों की पहली लिस्ट 9 अप्रैल को आ सकती है, जबकि कांग्रेस अपने उम्मीदवारों की दो लिस्ट निकाल चुकी है। कर्नाटक चुनाव में BJP की चुनावी रणनीति क्या है, देखिए रिपोर्ट।
कर्नाटक चुनाव के लिए उम्मीदवारों को लेकर BJP बेंगलुरु से लेकर दिल्ली तक लगातार बैठक कर रही है। BJP कोर कमेटी की बैठक शुक्रवार को और केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक 9 अप्रैल को होगी, जिसके बाद उम्मीदवारों की लिस्ट निकाली जा सकती है। लेकिन BJP नेताओं ने संकेत दिया है कि अगर दूसरी पार्टियों से भी अच्छे नेता आएंगे तो उनको टिकट दिया जा सकता है।
नौ तारीख तक हमारा भी सूची आ जाएगा, लेकिन सूची कब आता है इसका सवाल नहीं है। भारतीय जनता पार्टी हम पूरा तोल मोल के हम अच्छे जो हमारा कैंडिडेट है, और अगर दूसरी पार्टी से अच्छे आदमी है तो उनको भी मिल सकते हैं। कांग्रेस पार्टी सत्ता के लिए एनी लेवल किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, तो बहुत बार ये उदाहरण सहित हमारे सामने है। जैसे S D P I, P F I के जो क्रिमिनल्स थे वो सब criminal case 175 criminal cases withdraw कर दिए थे सिद्धरामैया ने। ये क्या इस, इससे आप क्या समझते हैं? कांग्रेस पार्टी सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं, यही एक उदाहरण है। इसलिए सत्ता के लिए क्रिमिनल्स को भी देते हैं।
कर्नाटक में BJP के सामने दो बड़ी चुनौतियां हैं। पहला, सत्ता में रहने से होने वाला नुकसान। दूसरा, भ्रष्टाचार पर लगातार उठ रहे सवाल। हालांकि शुक्रवार को आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री किरण कुमार रेड्डी और गुरुवार को ए के एंटोनी के बेटे अनिल एंटोनी को शामिल कराकर BJP कांग्रेस को कमजोर साबित करने की कोशिश कर रही है। लेकिन फिर भी कर्नाटक की सियासी लड़ाई आसान नहीं है।
हम बहुत ही एक प्रो इनकम्बेंसी गवर्नमेंट और प्रो इनकम्बेंसी वेव देख रहे हैं और लोग चाहते हैं कि 60 साल के कांग्रेस जेडीएस के एक्सप्लॉयटेशन के बाद BJP को इस बार एक क्लियर डिसाइसिव मेजॉरिटी मैंडेट मिले। तो मैं मानता हूं कि 150 सीट हम मिले, हम जीतेंगे।
दक्षिण राज्यों के इकलौते सियासी गढ़ कर्नाटक को बचाने के लिए BJP कई नई रणनीति पर विचार कर रही है। नई दिल्ली से कानन पात्रा और अखिलेश शर्मा के साथ Ravish Ranjan Shukla, NDTV India.